करीब 300 से अधिक फिल्मों में costume डिजाइन कर चुकी फैशन डिजाइनर Neeta Lulla ने 14 अप्रैल 2023 को अखिल भारतीय स्तर पर रिलीज होने जा रही film shakuntalam में costume डिजाइन किए हैं। इस फिल्म में Neeta Lulla के लिए costume डिजाइन करना बहुत ही चैलेंजिंग रहा है। मुंबई में आयोजित इस फिल्म के प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान Neeta Lulla ने इस बात का खुलासा किया है कि इस फिल्म में costume डिजाइन करने के लिए उन्हें किस तरह की तैयारियां करनी पड़ी। film shakuntalam kalidas द्वारा लिखित नाटक अभिज्ञान shakuntalam पर आधारित है। इस फिल्म में राजा दुष्यंत और शकुंतला की प्रेम कहानी को दिखाया गया है। Neeta Lulla कहती है, ऐसी कहानी सुन सुनकर हम लोग बड़े हुए। बचपन में मैं amarchitrakatha पढ़ती रहती थी और कहानी पढ़ते ही हम अपने दिमाग में सोच लेते थे कि उस दौर में किस तरह के कपड़े लोग पहनते रहे होंगे। पूरी कहानी दिमाग में एक फिल्म की तरह चलती थी। उसी सोच और कुछ पत्रिकाओं के फोटो के आधार पर मैंने इस फिल्म के लिए costume डिजाइन किए हैं। film shakuntalam का निर्माण बहुत भव्य स्तर पर हुआ है। इस फिल्म में samantharuthprabhu शकुंतला की भूमिका निभा रही है, तो वही राजा दुष्यंत की भूमिका में devmohan है। Neeta Lulla कहती है, इस तरह की कहानियों को जानने का माध्यम मेरे लिए सिर्फ amarchitrakatha की किताब थी। चंदा मामा की भी कहानियाँ खूब पढ़ती थी। आज की युवा पीढ़ी को amarchitrakatha और चंदा मामा के बारे में नहीं पता होगा। ऐसी कहानियों को लोगों तक पहुंचाने का माध्यम अब सिनेमा ही रहा है। आज के बच्चों को इस फिल्म के माध्यम से उस दौर की सुंदरता और उस जमाने के पहनावे के बारे में पता चलेगा। फैशन डिजाइनर Neeta Lulla अब तक करीब 300 फिल्मों में costume डिजाइन कर चुकी है, जिनमें खुदा गवाह, देवदास, जोधा अकबर, फैशन, मिशन कश्मीर आदि प्रमुख फिल्में हैं। Neeta Lulla कहती है, shakuntalam में मैंने इस बात की पूरी कोशिश की है कि इस फिल्म में कलाकारों के जो costume है वो उस दौर को याद दिलाए। इसमें मैंने अपनी कल्पना और पत्रिकाओं से मिले रेफरेंस के आधार पर costume डिजाइन किए हैं। जब आप कोई कहानी पढ़ते हैं तो उस किरदार के वेशभूषा आपके दिमाग में बैठने लगते हैं। हालांकि बचपन में जब अमर चित्रकथाएं पढ़ती थी तो मम्मी से बहुत डांट भी मिलती थी, इसलिए मैं वो किताबें बिस्तर के नीचे छुपा कर रखती थी। कहानी के हिसाब से फिल्म का costume परफेक्ट होना बहुत ही ज़रूरी होता है। देखा जाए तो costume भी एक किरदार की तरह होते हैं। जिस तरह से फिल्मों में अगर किसी किरदार की कास्टिंग गलत हो जाए तो फिल्म पर बहुत फर्क पड़ता है। उसी तरह से अगर किरदार में costume परफेक्ट ना हो तो दर्शक उस किरदार से खुद को रिलेट नहीं कर पाते हैं। Neeta Lulla कहती है, जब मुझे पहली बार फिल्म के निर्देशक gunasekhar ने मुझे इस फिल्म के बारे में बताया, उसी समय मेरे दिमाग में पूरी पिक्चर स्पष्ट थी किस तरह के costume इस फिल्म में डिजाइन करना है। चलो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ Global Encyclopedia में।